चेन के वुवान प्रांत में जन में क्रोना वायरिस कोविड-19 ने दुनिया के 180 से जादा देशों को अपनी चपेट में ले लिया पूरी दुनिया में कोविड-19 से अब तक 2,40,000 से जादा मौते हो चुकी है वही 34,000,000 से जादा लोग इससे संक्रम्ट हो चुके है भारत समेत पूरे विश्व की अर्थ व्यवस्था को इस महामारी ने कहरा नुकसान पहुँचाया है सैयुक तुरास्ट ने जितावनी दी है कि दुनिया भर में क्रोना की महामारी 2.5 करोड लोगों का रोजगार छीन लेगी इससे वैश्विक अर्थ व्यवस्था को 3.6 लाग तॉलर का जटका लगेगा वही क्रोना वारिस ने बॉलिवुड को भी बड़ा जटका दिया है लोगों में क्रोना वारिस का डर है और डर का ये असर अब हिंदी फिल्म इंडरस्ट्री यानि बॉलिवुड में भी साफसाम दिखाई दे रहा है कई बड़ी फिल्मों को भारी नुकसान हो रहा है दिल्ली, मुंबाई, करनाट, केरल और जम्मू और कश्मीर के कई शहरों में थेटर बंद किये जा चुके है ऐसा होने से जो फिल्म में रिलीज हो चुकी थी उन्हें भारी नुकसान से गुजरना पड़ रहा है करोना वारिस की वज़े से कई कलाकारों ने अपने बने बनाय प्लायाद बदल दिये हैं कई फिल्मों की शूटिंग रोखी जा चुकी है और कई फिल्मों की रिलीज डेड हटा दी गई है आइफा अवार्ड और जी सिर्मा अवार्ड के आयोजन भी रद कर दिये हैं करोना वारिस की वज़े से पूरे बजार पर काफी असर पड़ रहा है वालिवुड और फिल्म इंडरस्ट्री भी इससे अचुता नहीं है इससे बचने के लिए राजसरकारों ने सिर्माघर को बंद करने की घोशना की है अब तक 3500 से जादा स्क्रिंज को बंद कर दिया गया है हिंदी फिल्मों के प्रमुप पेर्ट, मुंबाई, दिल्ली, राजस्थान, गुजराथ, बंजाब और बिहार में थेटरों स्पन्द है वहीं कई फिल्मों की रिलीज डेट टाल दी गई है टीवी शोस की शूटिंग भी बंद कर दी गई है क्रोना वाइरस के कारण फिल्म इंडस्ट्री को काफी नुपसान जेलना बढ़ रहा है तो चलिए देखते हैं बॉलिवुट को क्रोना वाइरस ने कैसे एफेक्ट किया हुआ है क्रोना की बज़े से बॉलिवुट में एफेक्ट हुई ये छे चीज़े क्रोना वाइरस को लेकर लोगों में जिस तरह का डर है उसे ध्यान में रखते हुए जाने माने डायरेक्टर रोहिट शेटी नी 24 मार्च को रिलीज होने वाली फिल्म सूरेवनशी की रिलीज डेट डाल दी है और वो या फिल्म तब तक रिलीज नहीं करेंगे जब तक क्रोना वाइरस का खत्रा तल नहीं जाता या फिल्म इस साल की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक मानी जा रही है क्योंकि इस फिल्म में तीन बड़ी सूपर स्टार अक्षे कुमार, अजय देवगन और रनवीर सिंग एक साथ नजर आ रहे है या एक बड़े बजट के फिल्म है और ओट शेटी नहीं चाहते कि फिल्म को कोई नुकसान हूँ उन्होंने कहा सूरिवन शी हमने एक साल की कड़ी लगन और महनत से बनाई है हमें इसके ट्रेलर का रिस्पॉस भी बहुत अच्छा मिला इससे पता चलता है कि इस फिल्म को देखने के लिए लोग बेहर एक्साइटेड है इसलिए हम इसे रिलीज करने के लिए साही समय का इंचजार करेंगे अब बात करते हैं यश्राच फिल्म के बैनर तरले बनी फिल्म संदीप और पिंकी फरार है की क्यश्राच फिल्म्स ने एक बयान जारी किया है उन्होंने कुरोनावारिस की वज़त से संदीप और पिंकी फरार की डिलीज डेट को रोपने का फैसला किया है जोया अक्तर और रीमा कागती की जानी मानी एमेज़न प्राइम की वेब सीरीज मेड इन हैवन टेहत लोग टे होई थी और अब बहुत जल्द ही इसके दूसर सी जन्यानी मेड इन हैवन 2 की शूटिंग की रोप में होने वाली थी जिसे अब कैंसल कर दिया गया है इस शो की मुख्य किर्दार रही शोबिता घूली बाला को अफसोस है कि क्रोनावारिस की वज़े से वेब शो की शूटिंग कैंसल हुई और फिल्म सितारा पर भी क्रोनावारिस का असर देखने को मिला इस फिल्म में भी शोबिता घूली बाला मुख्य किर्दार निभा रही है इस फिल्म को रॉनी स्प्रो वाला प्रड्यूस कर रहे है इसकी शूटिंग केरल में होने वाली थी जो फिलहाल रोपती गई है सल्मान खान की फिल्म राधे की शूटिंग थोड़े दिनों के लिए टाल दी गई है पहले जहां इस फिल्म भी शूटिंग विदेश में हो रही थी वही अब इसकी शूटिंग आफका कुरोना मुंबई में ही करने का फैसला किया गया है महीं अक्षे कुमार और मिस वर्ड मानुशी छिलर की फिल्म फित्रवी राज की शूटिंग राधे स्थान में चल रही थी लेकिन अब इसकी शूटिंग रोग दी गई है इसके अलावा करन जोहर की फिल्म तक्त की शूटिंग हाली में शुरू की गई थी उसे भी रोग दिया गया है फिल्म की शूटिंग जैपूर और जैसलमार में होनी थी कार्टिक आरियन और कियारा आधवानी के फिल्म भूलवलयाटू के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है फिल्म की शूटिंग राधिस्तान में होने वाली थी लेकिन इसे लखनाव शिफ्ट कर दिया गया है पर लॉक्डाउन बढ़ने के कारण इसकी शूटिंग रोगती गई है क्रोना वारिस के कारण यूटू पहले ही काफी लोगों ने थेटर में जाकर फिल्मों को देखना कुछ कम कर दिया था लेकिन अब क्रोना से सुरक्षा के चलते फिल्मों की शूटिंग बन होने के साथ देश के कई राज्यों में सिर्माः घर बन होने से फिल्म वेफसाय पूरी तरह से चौपट हो गया है फिल्मों की शूटिंग के अलावा हालिया रिलिस फिल्म जैसे बागी 3 और अंग्रेजी मीडियम की कमाई पर भी असर देखने को मिला जाने माने फिल्म ट्रेट एनलिस्ट अमोद महरा ने बताया कि पहले क्रोना वाइर्स का बॉलिवुड पर इतना असर नहीं था लेकिन अब इसका बहुत बड़ा नुकसान दिखने वाला है जिस तरह से सरकार ने आदेश दिया है कि दिल्ली करनाटक, केरल, चम्मों और कश्मीर और मुंबई के सभी सिल्मा घर बंद रहेंगे इन बातों को सुनकर जरूर कहा जा सकता है कि बहुत बुड़ी हानत होने वाली है कोई भी फिल्म रिलीज नहीं हो तो थेटर मालिकों को भारे नुकसान होगा क्रोना को लेकर जिस तरह नए नए मामले सामने आ रहे हैं उसे देखते हुए सभी फिल्मों के साथ सीरिल्स की शूटिंग भी रोगती गई है फिल्मकारों की संस्था इंडियन मोशन पिक्चर्स प्रड्यूसर्स अस्टियेशन की अध्यक्ष टीपी अगरवाल बताते हैं इसमें कोई शक नहीं है कि क्रोना की वज़े से फिल्म की इंडिस्ट्री को भारी नुकसान हो रहा है जिसकी भरपाई जल होगी नहीं साथ ही फिल्मों से जुड़ी करीब पांच लाग कर्मचारियों की रोजी रोटी भी खत्रे में फिल्मे मेरा यह मानना है कि लोगों की सुरक्षा सबसे पहले हैं अधिकार श्राजियों में थेटर्स बन होने के बाद अगफिल्म में सीरियल्स और वेब सीरिस की शूटिंग रुकने से फिल्म के साथ टीवी इंडरस्ट्री भी एक बड़े घाटे की ओर चली गई है टीवी पर सीरियल्स के नए एपिसोड नहीं आएंगे और उनकी जगे पुराने एपिसोड प्रसारित होंगे ऐसे में चैनल का प्रसारण तो वही रहेगा लेकिन विज्यापन मिलने बहुत कम हो जाएंगे जिससे मनोरंदन चैनल को भी बड़ी नुकसान का सामना जहिलना पड़ेगा अमोद मेरा कहते हैं हजार करोड से भी जादा का नुकसान हुआ है क्योंकि कई फिल्मों की डेर ही नहीं मिल रही थी इसमें तक्त भी शामिल है यहाँ इस साल की सबसे महंगी फिल्म थी लेकिन अब फिर से इसकी शूटिंग की तारिक आगे बढ़ा दी गई है ऐसे में सिर्फ पैसों का नुकसान नहीं होता बलकि उन लोगों का भी नुकसान होता है चो फिल्मों में काम करने से अपनी रोजी रोटी चला रहे है मेकप आर्टिस्ट, जुनियर आर्टिस्ट, स्पॉर्ट पोई, लाइक मैन और कैमरा बैन जिसे तमाम लोगों का रोजगार फिल्म इंडरस्ट्री पर्टिका होता है दूसरे सेक्टर्स की कमपनियों ने भले ही कर्मचारियों को घर से काम करने की सिविधा दे दी है लेकिन वॉलिवुड वालों का काम तो घर से नहीं हो सकता इनकी तो रोजी रोटी छिन जाए आज के लिए फिल्हाल फिल्म वीवर में केवल इतना है वॉलिवुड से जूड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहे है फर्दूट